Welcome students, Class 10th के आपके पस्ट प्लाइट बुक के पोईटरी सेक्शन के वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट के इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हमने आपके लिए 3 पोईम्स के 5 क्योशन्स लिए हैं या यह कहें 5 क्योशन्स के आंसर्स लिए हैं लेकिन आप इन क्योशन्स हैं और इनके आंसर्स से 21 क्योशन्स के आंसर्स बनाएंगे यह शांदार ट्रिक हम आज की वीडियो में लेकर आए ही आए समझते हैं पहला क्योशन जो कि बोस्ट इंपोर्टेंट है डस्ट ओप्शनों से वाट साइड ओप नेचर डू क्रो एंड हमलक ट्री रिप्रजेंट यानि कि कववा और जो हमलक ट्री है जिसे हम विशेला पोधा काते हैं जरीला पेड काते हैं धतुलिका पेड़ वो क्या प्रतिनिदीत करते हैं प्रकर्ति की कौन सी साइड का तो the crow represents the dark and sorrowful sides of nature कववा प्रतिमिद्यत करता है अंदकारबरे और sorrowful यानि सेड उदास प्रकर्ती का जो प्रकर्ती है उसकी साइड है उदास जो उसकी साइड है और अंदकारबरी साइड है प्रकर्ती की उसका और the hemlock represents the poisonous side of nature और जो धतुरे का पेड है जरिला पेड है वो प्रकर्ती की पोईजनी शानी जरिली साइड का को रिप्रेजेंट करता है प्रतिमिद्यत करता है man faces both these things at different times in his life वेक्टी सामना करता है इन सब चीजों का अलग-अलग समय पर उसके जीवन काल में यह तो गया पहला क्यों सन नमबर टू what is the theme, message, central idea of the poem dust of snow अब यहाँ पर theme का question अलग बनता है, message का अलग बनता है, central idea का अलग बनता है यहाँ यहाँ पर तीन क्यों बनती है यानि यह एक आंसर उन पांच question का भी answer है इन तीन के लावा यानि आर तो इसी में से हो गया यानि 21 नहीं बलकि 24 questions का यह एक वीडियो बनाए है हमारे लिए आए देखने है the theme, message, central idea of the poem is that there are simple actions that leave a great impact on human mind यानि इस कवीता की theme विशे वस्तु central idea के अंद्रे भाव message संदेश यह है कि there are simple actions that leave a great impact on human mind कुछ एसे साधान कारे होते हैं जो कि मानों के मस्तिष के ऊपर बहुत ज़्यादा impact यानि प्रभाव डालते हैं a sensitive man is affected with every action एक समवेदन सील वेक्ती हर उस action से उस कारे से affected यानि प्रभावित होता है the dust of snow indicates the falling down of said pessimistic thoughts from the poet's mind जो धूल है बर्प की indicates वो प्रती के बताती है the falling down जैसे ही वो बर्प गिरी पेड से ऐसे ही कवी के मस्तिष के से ये सेड़ दुखी दुख और pessimistic यानि निरासा वादी thoughts विचार यूसी dust of snow के साथ नीचे गिर गए यानि उसका mind अब इन सबसे अलग हो गया ये remove हो गये मस्तिष के से after the change of mood जब कवी का mood change हो गया अच्छा हो गया the poet made use of his time तो कवी ने उसके समय का सदुपयो कर लिया the poet presents nature as a mood changer कवी प्रकरती को mood बदलने वाली बताता है तो ये तो हुए इसके answer और इसकी जो साथ ही 5 questions और बन रहे हैं उनके answer भी आपको सामने हमने बता दिये और ये भी बता दिये कहां से कहां तक इनका answer लिखना है आगे बढ़ते हैं fire and ice में what do fire and ice indicate in the poem fire और ice कवीता में क्या चीज़ indicate करती है बताती है answer देखिए जो आग है वो इनसान की कभी समात नहीं होने वाली इच्छाओं को बताती है अब मैं आपको बता दू इस poem के इस answer से भी आपको 5 questions के answers बन रहे हैं यानि इसके अलावा 5 questions के answers बन रहे हैं जो इसी answer से आपको बनाने हैं जो आपको सामने नज़रा रहे हैं यानि अलग से उनका भी answer याद करने की ज़रत नहीं है These desires are in the heart and mind of human being और ये इच्छाएं जो human being हैं हम इनसान हैं उनकी heart, दिल और मस्तिस्क में इच्छाएं हुई हैं Desire is the root cause of all evils that can lead the world to destruction ये जो desire है, root को जयानि मूल कारण है सारी बुराईयों का जो कि संसार को destruction विनास की ओर लेज जा सकता है The eyes indicates a third जो burp है वो indicates बताती है, a third नफरत को which spreads rapidly in mankind जो कि मानवता में तेजगती से बढ़ती है and develops enmity और इंसानों के अंदर दुश्मनी पेदा करती है Among humans, इंसानों के बीच, according to the poet, unending desires, lust, greed brings hate and hate brings ruin कभी के अनुसार, कभी समाप्त नहीं वाने वाले इच्छाएं, lust का मलब वासना, greed, लालच नपरत लेकर आती है और hate जो नपरत वती है, brings लाती है, ruin यानि बरबादी, destruction लेकर आती है अब आपकी question number four है, a tiger in the juices, how does a tiger terrorize villagers या यहाँ पर villages भी आ सकता है, जो बाग है वो गाउं वालों को या गाउं को के से डराता है He snarls around houses, वो मकानों के आसपास गरजता है, धारता है He comes to the houses at the jungle stage, वो जंगल के किनारे बसे घरों तक आ जाता है He terrorizes the villagers, showing his white fangs and his clothes, वो गाउं वालों को उसके सब पेज तीखे दातों से और उसके पंजों से डराता है Question number 5, अब इससे भी आपके 6 questions बन रहे हैं, इसके लावा, how does a tiger in the jule live? यानि चिल्यागर का भाग के से रता है, इसके लावा 6 questions भी आपको नज़राएंगे, जो इतने से छोटे से आंसर से बनेंगे A tiger is restless, एक भाग बेचेन है, सेड दुकी है, frustrated, निरासे, uneasy, यानि बिल्कुल, uneasy, uncomfortable है और उसे परिशान है वहाँ, and in a silent anger in his cage, और उसका जो गुसा है, उसने silent, शांद किया हुआ है His strength is kept behind the bars, उसकी ताकत को सलाकों के फीचे डाल दिया गया है He laments over his condition, वो अपनी condition पर विलाब करता है तो ये 5 questions हुए, और इसके साथ हमने आपके इसे इतने सारी questions बना दिये इसी तरीके के tricks वाले वीडियो देखने के लिए आप जरूर अपनी channel को subscribe करें वीडियो को जरूर लाइक, share करें और अपने channel के साथ exam तक continue आप बने रहें आपकी class 10th कि हम ऐसे तयारी करवाते रहेंगे Thank you